जब इंडियन सिनिमा की बात होती है तो लोग हमें सब बॉलिवोड सिनिमा को रीजनल सिनिमा से उपर रखते हैं लेकिन हकीकत में कहानी पूरी तरह उल्टी है दोस्तों आजकल काफी ज़ादा उल्टा होता है रीजनल फिल्मों में आपको कॉंटेंट हमें देखने के लिए मिलता है उस कॉंटेंट की बरावरी करना बॉलिवोड के बसकी बात नहीं बलकि बॉलिवोड उनकी फिल्म का रीमेक बना करके अपनी दुकान चला रहा है दोस्तों ऐसा पहले से नहीं था केजीएफ और बाहुबली जैसी फिल्मों के आने से ये रिवलुशन आया है अगर दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊं बाहुबली और केजीएफ जैसी धमाकेदार साउस इंडियन फिल्म के जैसा जादू हमें एक और तीसरी फिल्म में देखने के लिए मिलेगा तो क्या आप लोग मेरी बात का विश्वाश करेंगे आज हम लोग बात करने वाले हैं सलार के बारे में आप लोगों को बता दो दोस्तों सलार मूवी जल्दी आने वाली है सिनेमा गरों में और इस मूवी में इतनी तागत है कि हिस्ट्री फ्यूचर और प्रिजेंट तीनों ही बदल जाएंगे सिनेमा गरों के तो समझ लीजिए कि बॉलिवुड की उल्टी गिंती सुरू हो चुकी है फिल्म में लीड हीरो के एंट्री मिलेगी साउथ इंडियन इस्टार बाहु बली मिश्टर प्रभास को वैसे आप लोगों को बता दूँ सलार का मतलब आसान भासाओं में लीडर होता है तो कि अपने पीछे खड़े हजारों लाखों लोगों के लिए उनकी हक्की लड़ाई के लिए अपनी जान को जोखिम में डालके उन्हें इनसाफ दिलाता है उनका थीम अंडर वर्ल्ड और माफिया के अराउंड होने वाला है तो कि कुछ पावरफुल खतरना गेंग्स्टर आम जंता को अपने पैरों के नीचे कुचल कर उन पर हकूमत जमाना चाते हैं प्रभास जानी की बाहुबली लोगों का सेवियर बनके उनके कैरेक्टर में नजर आएंगे तो देखने वाली बात होगी दोस्तों कि हम सभी को पता है प्रभाफ जब एक्षन करते हैं तो कितना शानदार एक्षन होता है इस तरह केजी एफ में रोकी बाई केजी एफ में शानदार प्रदेशन करके दिखाया था उसी तरह दोस्तों सलार से भी उम्मिद की जा रही है की इता रूसा नि Ai स्शचित !" लोगों का भरुसा जीतके उनका मस्या बनने वाले ऐसे कि आप लोग लग सकते हैं की फिल्ममें वेलान्स और खुन खराबाई कूट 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 के भरा होगा इस तरह है के फिल्म के पोश्टर का कॉम्बो एकदम डार्क रखा गया उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिल्म में एकदम एक्षन और मोशन का तड़का काफी उचे लेविल का होने वाला है लगीन मानिए दोस्तों सलार मोवी में दम बताया जा रहा है कि वो KGF के भी लेविल को पार कर सकती है आप लोगों का क्या कहना है कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को ऐसी और रिव्यूट्स वीडियो को देखने के लिए मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए पीस आउट